राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के रामराज्य की अवधारणा का अभिप्राय दैवीय राज्य अर्थात ईश्वर का साम्राज्य है। ईश्वर के साम्राज्य का अर्थ है सच्चा लोकतंत्र, जिसमें राजा और रंक के समान अधिकार हैं, दोनों में समानता है। ईश्वरीय साम्राज्य का अर्थ है जिसमें क्षुद्रतम नागरिक भी लंबी चौड़ी और महँगी प्रक्रिया के बिना शीघ्र न्याय पा सकता है, अर्थात अच्छी कुशल न्याय व्यवस्था। महात्मा गांधी की रामराज्य की अवधारणा लोगों को संप्रभुता देना है और उसका आधार नैतिकता है, विशुद्ध नैतिक सत्ता। गांधी के राम राज्य में शासन व्यवस्था किसी की नकल नहीं है, यह हमारे अनुकूल है, हमारी प्रणाली। गांधी के राम राज्य में सेना नहीं होगी का अर्थ है कि सेना का आधिपत्य नहीं होगा, क्योंकि सेना का आधिपत्य नैतिक दृष्टि से स्वतंत्र नहीं माना जा सकता। गांधी के राम राज्य की अवधारणा समरसता की नहीं है, यह समानता की है। उनके अनुसार राम राज्य वह नहीं है जिसमें मुट्ठी भर लोग ऐश्वर्य भोग रहे हैं और आम आदमी के लिए पेट भरना भी कठिन है। गांधी के राम राज्य अर्थात ईश्वरीय सत्ता में हृदय में अहिंसा हो, कहीं भी हिंसा न हो। जहाँ हिंसा होगी वहाँ राम राज्य नहीं होगा। और अंत में गांधी कहते हैं, मित्रों ने मुझे बार बार चुनौती दी है कि मैं स्वाधीनता की को परिभाषित करूँ। मैं फिर कहता हूँ कि मेरे सपनों की स्वाधीनता का अर्थ है राम राज्य, अर्थात पृथ्वी पर ईश्वर के साम्राज्य की स्थापना।